आज कंजुमर वहिस ने एक सेमिनार टाइप अरेंज किया है जिसके उपर फूड पैकेजेस पर कैसे लेबल होना चाहिए और लेबल की क्या आउशकता है इसके उपर सभी चर्चा हुई इसमें में इसमें मेरे ख्याल से सबसे महत्वा पूरुणा है कि हमारे देश में सबसे ज़्यादा बढ़रा है non communicable diseases, जैसे कि hypertension है, diabetes है, या heart diseases है, इसका भी प्रमान बढ़ रहा है, तो इसका एक महत्वपूर्ण कारण है कि हमारा जो डायेट है, और जिस तरीके से हम बहार की fast food खा रहे हैं, वैसे packaged food का इस्तेमाल कर रहे हैं, उसकी वज़े से ये परेशानिया हो रही है, हम हमारे सांसकार और जो कल्चर है, उसको भूल रहे हैं, जो हम पहले खाना खाते थे उस तरीके से नहीं हो रहा है, तो मेरा ये मन्ना है कि FSA साय के साथ में बैट कर, इसके उपर चर्चा करके इनके लेबल हो ताकि लोगों को पता चले कि इसमें sugar जादा है, या fat प्रमान जादा है, या salt जादा है, और वो easily पता चले सभी आम आदमी को कि भई क्या है और उससे क्या परिशानी हो सकती है, और दूसरा FSA के तरब से तो ये रहे, और ये mandatory होना भी जरूरी है, याने सभी के लिए ये समझ में आए कि वो जो खा रहे है, वो क्या चीज़ खा रहे है, तो इसलिए मुझे लगत चर्चा हो और जो भी निर्ण है, वो जनता के लिए पाइदे मन रहेगा.